दार्शनिक समस्या, सुकरात के पूर्व सोफीवाद अपनी पराकाष्ठा पर थी। सोफी मतावलंबियों का कहना था कि कोई सार्वभौम सत्य नहीं है, अर्थात सार्वभौम ज्ञान कभी प्राप्त नहीं होता है। मनुष्य एक दूसरे से भिन्न होते हैं। एक का एक मत है तो दूसरे का दूसरा। एक मत उतना ही सही लगता है जितना दूसरा। अंतर केवल इतना ही है कि एक मत दूसरे की तुलना में अधिक स्वाभाविक हो सकता है, अधिक सत्य नहीं। इस प्रकार सोफिस्टों ने ज्ञान तथा नैतिकता की व्यक्तिवादी परिभाषाएँ दी और कहा कि इन दोनों ही क्षेत्रों में सार्वभौमिकता प्राप्त करना असंभव है। सुकरात ने इन विचारों को स्वीकार नहीं किया। यह ठीक है कि लोगों में वैचारिक भिन्नताएँ मिलती हैं, पर उनमें ऐसे तत्वों का अन्वेषण किया जाना चाहिए जिन पर हम सब एक मत हो सकें। अतः सार्वभौम निर्णय या धारणा प्राप्त करना सुकरात की दृष्टि में दर्शन की मूल समस्या थी। विचार भिन्नताओं में भी एकता ढूंढना संभव है। सोफी मत में सन्निहित भ्रमों का निराकरण करना, सार्वभौम ज्ञान तथा सार्वभौम नैतिकता की संभावनाओं की खोज करना सुकरात के दार्शनिक दृष्टिकोण का एकमात्र लक्ष्य था। वह सोफिस्टों के समान मानवतावादी तो अवश्य था, पर उसमें और सोफिस्टों में गहरा अंतर था जिसका संक्षिप्त विवरण यहाँ प्रस्तुत है। एक, सोफियों ने विश्व को यांत्रिक अर्थात मैकेनिकल माना, जबकि सुकरात ने उसे यंत्रवत न मानकर प्रयोजनमय अर्थात टेलियोलॉजिकल माना है। दो, सोफियों की दृष्टि में अच्छाई एक कला है जिसे ज्ञान विशेष के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है, जबकि सुकरात ने उसे कला न मानकर मानव प्राणी की एक सामान्य शक्ति माना है। तीन, सोफियों के ज्ञान सिद्धांत का आधार व्यक्तिवादी है, जबकि सुकरात के अनुसार ज्ञान सार्वभौम होता है। चार, सोफियों ने सभी वस्तुओं का मानदंड मनुष्य को माना है, जबकि वस्तुओं के मानदंड का निश्चय उनके प्रयोजन की दृष्टि से किया। पांच, सोफियों के अनुसार नैतिकता व्यक्तिगत है, जबकि सुकरात उसे सार्वभौम मानता है। छह, सोफियों ने सामाजिक नियमों को मानवकृत माना है, पर सुकरात परंपरागत कानून को मनुष्य से ऊपर मानता था। हर मनुष्य को राज्य के कानूनों का पालन करना चाहिए।